जय हिंद दोस्तों। तो आज हम लोग partnership अकाउंटिंग को आगे बढ़ाते हुए इसमें समझने वाले हैं कि पार्टनर्स के अकाउंट्स कौन-कौन से होते हैं और बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है जब कंपटीशन के पॉइंट ऑफ व्यू से, जैसे कॉमर्स टीजीटी पीजीटी जैसे सब्जेक्ट्स की बात कर रहे हों, पेपर की बात कर रहे हों, देन यहाँ से रिलेटेड कई एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आपके लिए निकलेंगे। तो बने रहिए अगले लगभग 20 मिनट हमारे साथ, एकदम खत्म कर दूंगा partners cap-, partners capital account. देखिए, जब partners Accounts की बात कर रहे होते हैं तो partners Accounts का मतलब होता है जो ऐसे खाते जो पार्टनर्स से रिलेटेड हैं। कौन-कौन से होते हैं? जैसे partners capital account, partners, uh, interest account, partners drawings account, partners interest on drawings account. ये सारे ऐसे अकाउंट्स हैं जो पार्टनर्स से रिलेटेड होते हैं। तो कैसे उनको रखा जाता है, क्या-क्या नियम है उसके लिए, उसकी बात करते हैं। तो चलिए हम लोग आज देखने वाले हैं partners capital account की बात करने वाले हैं। Capital Account की बात करेंगे तो partners capital account को रखने के दो मेथड हैं। कौन-कौन से? नंबर एक पर जो मेथड है उसको कहा जाता है Fixed मेथड। नंबर दो पर जो मेथड है उसको कहा जाता है Fluctuating मेथड। एक तरफ है Fixed मेथड और एक तरफ है Fluctuating मेथड। देखो नाम से ही क्लियर हो रहा है, जब Fixed मेथड की बात होती है इसका मतलब है कि यहां पर पार्टनर्स की कैपिटल हमेशा Fixed रहती है। अच्छा, Fixed कैसे रह सकती है? अगर व्यवसाय कर रहे हैं तो वहां प्रॉफिट होगा, उस प्रॉफिट को भी तो कैपिटल अकाउंट में ही क्रेडिट किया जाता है। और ये कह रहा है Fixed रहता है, तो इसका मतलब है कि कैपिटल अकाउंट हमेशा Fixed रहता है और जितना प्रॉफिट या लॉस या जितना और कुछ होता है वो सब एक अलग अकाउंट बनाया जाता है, उसमें ट्रांसफर किया जाता है। उस अकाउंट को क्या कहेंगे? पार्टनर्स करंट अकाउंट कहते हैं। ओके, partners capital account अलग बनाया जाएगा, पार्टनर्स करंट अकाउंट अलग बनाया जाएगा। लेकिन जहां Fluctuating मेथड की बात करते हैं, मतलब ये बदलता रहता है, तो Fluctuating मेथड की जब बात करेंगे तो यहां पर एक ही अकाउंट बनाया जाता है जो partners capital account होता है। जब हम इस मेथड की बात करते हैं तो यहां पर पार्टनर्स के लिए दो अकाउंट बनाए जाते हैं। कौन-कौन से? एक बनाया जाएगा partners capital account एंड नंबर दो पर पार्टनर्स करंट अकाउंट। लेकिन इस सिचुएशन में एक ही अकाउंट बनाया जाता है जिसको कहा जाता है partners capital account. एक ही अकाउंट बनाया जाता है। क्या फॉर्मेट होगा और क्या सिचुएशन होगी उसको बनाने की, तो देखो जब हम लोग partners Capital Account बनाएंगे, partners Capital Account, ये date, particulars, JF, amount, date, particulars, JF, amount. तो यहां पर सबसे पहले जो भी ईयर होगा हमारा, इसको डैश रखेंगे, बाई बैलेंस बीडी, और ओपनिंग बैलेंस हमेशा कैपिटल का जो इनिशियल कैपिटल कभी भी व्यवसाय के प्रारंभ में जब partnership firm प्रारंभ हुई थी, स्टार्ट हुई थी फर्स्ट टाइम, तब पार्टनर्स ने जितना कैपिटल लगाया था वो वैल्यू यहां पर लिख दी जाती है। ओके, वो लिख दी जाएगी। फिर अगर बाई चांस कुछ एक्सेस कैपिटल लगाया है फिर से, तो बाई बैंक अकाउंट। अगर कुछ अतिरिक्त लगा दिया फिर से कुछ और इन्वेस्ट कर दिया है किसी पार्टनर्स ने, बीस हजार, पचास हजार, लाख, दो लाख रुपए एडिशनल कैपिटल लगा दी, तो बाई बैंक अकाउंट। अच्छा, अगर विड्रॉल कर लिया तो यहां पर आकर के क्या कर देंगे, टू बैंक अकाउंट। विड्रॉल कर दिया तो यहां पर अब क्या करेंगे, यहां का टोटल करेंगे, इसको यहां पर लेकर आएंगे। ओके, यहां बैलेंस निकलेगा टू बैलेंस सीडी और उसको यहां पर ट्रांसफर कर देंगे बाई बैलेंस बीडी। ध्यान रखिएगा, जो partners Capital Account अगर Fixed मेथड में है, अगर Fixed मेथड के अंतर्गत partners Capital Account बनाया गया तो उस अकाउंट का बैलेंस हमेशा कैसा आएगा, क्रेडिट बैलेंस आएगा ऑलवेज। कैसा बैलेंस आएगा, ऑलवेज क्रेडिट बैलेंस, कभी भी डेबिट बैलेंस नहीं आ सकता जब Fixed मेथड के अंतर्गत पार्टनर्स का कैपिटल अकाउंट हम लोग बना रहे होंगे तब।
बात क्लियर हो गई? partners capital account का बैलेंस हमेशा क्रेडिट होगा जब हम Fixed मेथड में partners Capital Account बना रहे होंगे, और इनका बैलेंस हमेशा एक समान रहता है। कैपिटल अकाउंट में कैपिटल का बैलेंस कभी चेंज ही नहीं होगा। मान लो पांच लाख रुपए उन्होंने लगाया था तो पांच लाख ही बना रहेगा, वो कभी चेंज नहीं होगा। वर्ष के प्रारंभ में जब कभी भी शुरू हुई थी partnership firm तब क्या लगाया था, उसको ध्यान में रखते हुए इसको बनाया जाता है। अच्छा, फिर बहुत सारी वैल्यूज रह गई, उनको कहाँ दिखाएंगे? तो फिर हम लोग क्या करते हैं, पार्टनर्स करंट अकाउंट अलग से बनाते हैं। ठीक है, इसी को आगे कैरी कर लेता हूं और यहां मैं इसको खत्म कर देता हूं, ठीक ना। और ये अकाउंट हम लोग बना रहे हैं partners Capital Account. यहां पर हमारे पास जगह थोड़ी कम है, इस वजह से आप एडजस्ट करिएगा इसको। partners Capital Account का फॉर्मेट मैं आपको यहां पर बता रहा हूं कि कैसे उसको बनाया जाएगा। जब partners Capital Account बनाएंगे तो सबसे पहले बाई बैलेंस बीडी, ये बैलेंस बीडी कौन सा, कैपिटल जो बैलेंस शीट में दी गई होगी वो वाली कैपिटल यहां पर लिख ली गई। उसके बाद में by interest on capital account, अगर इंटरेस्ट आया by salary account, by commission account, ये सब यहां पर आएगा, ठीक है ना। अच्छा, इन्होंने अगर इंटरेस्ट लगा है, विड्रॉल किया, इन्होंने विड्रॉल किया है, उस पर इंटरेस्ट लगा तो यहां पर लिखा जाएगा to interest on drawings account. यहां पर अगर partnership firm को प्रॉफिट हुआ या लॉस हुआ तो वो भी तो पार्टनर्स में बट जाता है। अगर प्रॉफिट हुआ तो यहां आएगा बाई पीएल स्टेटमेंट अकाउंट, उसे उसको पीएल स्टेटमेंट अप्रोप्रिएशन अकाउंट कहते हैं। और अगर लॉस हुआ है तो यहां आएगा टू पीएल अप्रोप्रिएशन अकाउंट यहां पर। अब देखो क्या हो सकता है, इसमें इधर का भी टोटल बड़ा हो सकता है, इधर का भी टोटल बड़ा हो सकता है, लेकिन यहां पर देखो हम लोग मानते हैं कि अगर मान लो इधर का टोटल बड़ा हुआ तो हम यहां पर उसको लेके आएंगे और यहां पर लिखेंगे टू बैलेंस सीडी। और अगर बाई चांस इधर का टोटल बड़ा हुआ तो इधर लिखते हैं बाई बाई बैलेंस सीडी। अगर मैं ये मान के चल रहा हूं इधर का बड़ा होगा तो अगर ये बड़ा हुआ, इधर मैंने बाई बैलेंस सीडी किया है तो उसको यहां पे लेके आऊंगा बाई बैलेंस बीडी, ये यहाँ पर ले आऊँगा। ओके, बात क्लियर है। अगर क्रेडिट बैलेंस निकलता है इस खाते का, अगर इस खाते का क्रेडिट बैलेंस निकलता है तो उसको लायबिलिटी माना जाता है, और अगर डेबिट बैलेंस निकलता है तो उसको एसेट्स माना जाता है। क्रेडिट बैलेंस निकला तो लायबिलिटी, डेबिट बैलेंस निकला तो एसेट्स माना जाता है। और जब कभी Fixed मेथड में होते हैं तो दो अकाउंट बनाए जाते हैं, एक होता है partners Capital Account और दूसरा होता है पार्टनर्स करंट अकाउंट। ऊपर लिख चुका था मैं, उसको ऐसे बनाया जाता है। पार्टनर्स को मिलने वाला प्रॉफिट में शेयर, उसका सैलरी, उसका कमीशन, उसका इंटरेस्ट ऑन कैपिटल सब क्रेडिट होता है, और इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग्स और पीएल में मिलने वाला लॉस का हिस्सा उसका क्रेडिट होता है। ये इन केस ऑफ लॉस होता है, लॉस की कंडीशन में इधर लिखा जाता है और प्रॉफिट की कंडीशन में ये इधर लिखा जाता है। बात क्लियर है आपको? तो इस तरीके से बनाया जाता है Fixed मेथड में पार्टनर्स का अकाउंट। ध्यान दीजिएगा, यहाँ जो Fixed कैपिटल अकाउंट है इसका बैलेंस हमेशा क्रेडिट होता है, लेकिन जो करंट बैलेंस partners Accounts होता है उसका क्रेडिट बैलेंस भी हो सकता है, डेबिट बैलेंस भी हो सकता है। इस सिचुएशन में इसका क्रेडिट बैलेंस निकले तो लायबिलिटी और डेबिट बैलेंस निकल आए तो उसे असेट्स माना जाता है। अब चलते हैं जरा इधर देखते हैं partners Capital Account कैसे बनाया जाता है जब हम Fluctuating मेथड में होते हैं। तो Fluctuating मेथड में जब partners Capital Account की बात करेंगे तो कैसे बनाया जाएगा? ये कॉलम डेट का हो गया, ये पार्टिकुलर्स हो गया, JF journal folio, amount, date, particulars, JF, amount. Okay, जब इसको बनाया जाएगा तो देखो यहाँ पर जो हमने दो अलग-अलग अकाउंट बनाए हैं वो मिलाकर एक बना दिया जाए तो वो हो जाता है Fluctuating मेथड। इसको फ्लोटिंग मेथड भी कहा जाता है। ओके, तो देखो क्वेश्चन में स्पष्ट निर्देश होता है कि कौन सा मेथड का यूज करते हुए हम लोग को अकाउंट्स बनाने हैं, ठीक। और अगर कुछ ना कहा गया हो तो Fluctuating मेथड लेंगे, फिर हम अलग-अलग बनाएँगे नहीं, Fixed मेथड नहीं मानेंगे। तो देखो कैसे यहाँ पर सबसे पहले by balance BD, by balance BD, कौन सा बैलेंस बीडी? कंपनी में जो बैलेंस शीट में उनकी लायबिलिटी में लायबिलिटी साइड में जो कैपिटल दी गई है उसको मैंने लिख लिया। ओके, अब मान लो इसने एक्सेस कैपिटल और लगाई है तो बाई बैंक अकाउंट, अगर और लगाए हो तो बाई बैंक अकाउंट तुम्हारा अकाउंट और बढ़ा दिया गया, लेकिन अगर विड्रॉल कर लिए हो तो टू बैंक अकाउंट, ठीक। अगर तुमको कैपिटल पर इंटरेस्ट मिला है तो बाई इंटरेस्ट ऑन कैपिटल, अगर सैलरी मिली है तो by salary account, partner salary account. अगर कमीशन मिला है तो बाई कमीशन अकाउंट। और अगर प्रॉफिट हुआ है फर्म में, प्रॉफिट हुआ है फर्म में और तुमको तुम्हारे लाभ विभाजन के अनुपात में प्रॉफिट में शेयर मिला है तो क्या लिखेंगे? बाई पीएल अप्रोप्रिएशन अकाउंट। यहां पर प्रॉफिट में शेयर जब मिलता है तो यहां आता है। अच्छा, मान लिया ड्राइंग किया है, उस पर इंटरेस्ट लगा है तो to interest on drawings. Okay, बात क्लियर है। और यहां पर इसको लॉस हुआ है तो टू पीएल अप्रोप्रिएशन, यहां आ जाएगा लॉस, ये लॉस की कंडीशन में इधर आ जाता है, ठीक। अब अगर उधर का टोटल बड़ा हुआ तो यहां निकलेगा टू बैलेंस सीडी, और अगर इधर का टोटल बड़ा हुआ तो उधर करके ले जाएंगे, इधर निकलेगा बाई बैलेंस सीडी, किधर भी आ सकता है। अगर इधर टू बैलेंस, अगर इधर बाई बैलेंस सीडी हुआ है तो इधर आएगा टू बैलेंस बीडी, और अगर इधर कैरी डाउन हुआ है तो इधर आएगा बाई बैलेंस बीडी। ओके, अगर यहां बैलेंस ये निकल के आया है, अगर ये वाला बैलेंस निकल के आया है डेबिट में, डेबिट में बैलेंस निकल के आया है, ठीक है ना, ये यहां, यहां नहीं बता रहा हूं, यहां से मत देखिएगा, जो बैलेंस पूछा जाता है वो ये वाली वैल्यू होती है, ये वाली, ये वाली वैल्यू, ये वाली, ठीक। तो अगर ये डेबिट बैलेंस निकल के आया है तो इसको एसेट्स माना जाएगा, और अगर क्रेडिट निकल के आया है तो इसको लायबिलिटी माना जाएगा, ठीक। ओके, बात क्लियर है। तो देखो अब यहां पर डिफरेंस और ज्यादा डिटेल में समझो आप। जब Fixed मेथड की बात करता हूं तो दो अकाउंट खोले जाते हैं, partners capital account अलग से और पार्टनर्स करंट अकाउंट। लेकिन अगर Fluctuating मेथड की बात करता हूं तो एक ही अकाउंट खोला जाता है जिसको कहते हैं partners capital account. जब Fixed मेथड में बात करते हैं तो partners capital account का बैलेंस हमेशा क्रेडिट बैलेंस ही शो करता है, कभी भी डेबिट बैलेंस नहीं आ सकता। जब partners capital account हम Fluctuating मेथड में जाते हैं तो ज्यादातर चांसेस होते हैं कि ये हमारा क्रेडिट बैलेंस ही निकलेगा, लेकिन कई बार इसका डेबिट बैलेंस भी हो सकता है, दोनों बैलेंस हो सकते हैं। जब Fixed मेथड की बात करते हैं तो partners capital account में केवल कैपिटल का ही लेखांकन किया जाता है, इंटरेस्ट ऑन कैपिटल, ड्राइंग्स और कमीशन, सैलरी, पीएल स्टेटमेंट, ये सब अलग से दिखाया जाता है करंट अकाउंट में। लेकिन जब Fluctuating मेथड में जाते हैं तो सब कुछ एक ही अकाउंट में दिखा दिया जाता है, सब कुछ एक ही अकाउंट में दिखा दिया जाता है। तो देखिए, उम्मीद है बहुत ही बेहतरीन तरीके से आपको डिफरेंसेस समझ में आए होंगे और Accounts का फॉर्मेट समझ में आया होगा कि कैसे Accounts बनाते हैं।
जर्नल एंट्री करना चाहो तो वो भी कर सकते हो। जैसे ये जितने नाम मैंने क्रेडिट लिखे हैं, इनके लिए एंट्री क्या होती है, मैं ऊपर कौन सा अकाउंट बना रहा हूं, पार्टनर्स करंट अकाउंट। जैसे interest on capital account debit to partners current account, तभी तो यहां क्रेडिट पोस्ट हुआ। जितने नाम ये लिखे हैं इधर, इन सब के लिए पार्टनर्स करंट अकाउंट क्रेडिट है। जर्नल एंट्री का रूल याद हो तो याद कर लो। Salary account debit to partners current account, commission account debit to partners current account, PL statement appropriation account debit to partners current account, इनकी सबके लिए पार्टनर्स करंट अकाउंट डेबिट है, तभी तो इस अकाउंट के डेबिट में पोस्ट किए हो। तो एंट्री देखो, फॉर्मेट तो समझ में आया ही होगा आया, साथ में एंट्री भी आपको समझ में आ गई होगी अगर लगातार हमारे साथ आप 15 मिनट से लेकर 20 मिनट तक लगभग लगभग मेरे साथ बने रहे हैं तो। इधर एंट्री आप देख लीजिए, इन सब के लिए, इन ये जितने नाम इधर लिखे हैं ये सब डेबिट हैं और इनके लिए क्रेडिट है partners Capital Account. ये जितने नाम इधर लिखे हैं इन सब के लिए partners Capital Account है डेबिट और क्रेडिट में क्या है यही है, जैसे to bank account, to interest on drawing, to PL appropriation, ये करके। तो उम्मीद है बहुत ही बेहतरीन तरीके से आपको partners Capital Account समझ में आ गया होगा कैसे इसको मेंटेन किया जाता है। हम लोग मिलेंगे अपने अगले वीडियो में और वहां हम बात करेंगे कि रेशियो, जब एडमिशन होता है न्यू पार्टनर का तो रेशियो का कैलकुलेशन कैसे किया जाता है, और कोई भी एग्जाम आप कॉमर्स से रिलेटेड देने चले जाएं, रेशियो कैलकुलेशन का एक क्वेश्चन तो आ ही जाता है। तो मैं आपको सारे ही मेथड कैसे कैलकुलेट किए जा सकते हैं रेशियो में वो समझाऊंगा अपने अगले वीडियो में। मिलेंगे वहां। यदि ये वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक जरूर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि नोटिफिकेशन आपको मिल जाए फटाफट बिना किसी विलंब के। मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।